जय गौ माता की, जय भारत माता की। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि माँ भगवती कृपा से आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और दोस्तों, मैं सबसे पहले आप लोगों से क्षमा चाहूँगा कि करीबन डेढ़ महीना मैं आप लोगों के समक्ष नहीं आ पाया। उसका एक बड़ा विशेष कारण रहा है और वो विशेष कारण आज बहुत से लोगों की समस्याओं को सोल्व भी करेगा और इससे पहले भी करी है। माध्यम भले ही माँ भगवती ने मुझे बनाया, परंतु उसके द्वारा बहुत ऐसे लोगों की जो गंभीर समस्याओं से परेशान थे, उन लोगों की समस्याएं उस स्थान पर जाकर उस शख्स के मिलने से मात्र परेशानियां दूर हुई हैं। तो दोस्तों, अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को अपने मित्र प्यारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और दोस्तों, यदि आप इस वीडियो को कहीं पर भी देख रहे हैं, किसी भी माध्यम से देख रहे हैं, तो ये पूरी वीडियो आपको केवल आपके यूट्यूब चैनल ज्योतिष साधना केंद्र पर ही आपको प्राप्त होगी। दोस्तों, यदि आप सर्वाइकल या नस ब्लॉकेज से या घुटनों के दर्द से या कमर दर्द से या बाजू के पेन से, ज्वाइंट पेन से आप परेशान हैं, तो ये जानकारी आप लोगों के लिए बड़ी ही अद्भुत रहने वाली है, क्योंकि सेम सिचुएशन से मैंने सेम सिचुएशन के अंदर मैं आया और उस समस्या से मैं बाहर भी निकला हूं। तो दोस्तों, आइए इस विषय पर, लेकिन जानकारी आपकी पूरी जो वीडियो कंप्लीट होने के बाद ही आपको प्राप्त होगी। पहले आपको पूरा विवरण बताते हैं, फिर उनका फ़ोन नंबर और उनकी तमाम जानकारी आपको हम लोग शेयर करेंगे। कहाँ पर कौन सा स्थान है, ये कहाँ जाकर इस समस्या से आप निजात पा सकते हैं। तो दोस्तों, आज से करीबन डेढ़ महीना पहले मैं रात को बिस्तर पर बड़े आराम से सोया हूँ, कोई किसी प्रकार का दर्द, कोई पेन नहीं था। तो सुबह जब मैंने उठने का बिस्तर से प्रयास किया, परंतु मेरा दर्द इतना ज़्यादा भयानक था कि दोस्तों वो शब्दों में शेयर नहीं किया जा सकता। यदि आप लोगों में से कोई उस दर्द से निकला है तो मेरे शब्दों के बयान करने से पहले आप समझ सकते हैं। तो दोस्तों, मैंने हजारों प्रकार के प्रयास किए, एमआरआई की, कपिंग करवाई, पहलवान से मालिश, जो भी जितने भी प्रयत्न होते हैं, क्योंकि दर्द इतना भयानक था कि आप पूछे मत कि कितनी ज़्यादा पीड़ा शरीर को उस समय पर झेलनी पड़ी थी। एक समय तो ये लगा था कि शायद माँ भगवती ने मेरी परीक्षा लेने का इस समय कुछ ज़्यादा ही मन बना लिया है, परंतु बाद में जब समस्या सोल्व हुई है और बहुत से रोते हुए लोगों को मैंने मुस्कुराते हुए देखा है, तो मुझे लगा कि माध्यम माँ भगवती ने भले मुझे बनाया है, पीड़ा मुझे थोड़ी ही ज़्यादा भले मिली है, परंतु मेरे मेरे माध्यम बनने से बहुत से लोगों की और आज इस वीडियो के बाद और ज़्यादा लोगों की समस्याएं सोल्व हो गई। तो दोस्तों, सभी प्रयास मैं कर चुका था, कपिंग थेरेपी, जितना जो भी हो सकता था मैंने सब प्रयास करके मैं बैठ चुका था और मुझे लगता था कि अब मुझे इस दर्द से राहत नहीं मिलेगी।
तो दोस्तों, उसी बीच में एक बड़े सम्माननीय हैं, मेरे परिवार से जुड़े हुए सदस्य हैं, उनको मेरे बारे में इस घटना का पता लगता है तो वो तुरंत जो है बात करते हैं मुझसे कि आपको मैं घरौंडा लेके जाने के लिए तैयार हूँ, आपको मेरे साथ चलने में। परंतु दोस्तों, मेरा विश्वास नहीं था, क्योंकि हजारों प्रयास मैंने किए थे पर किसी प्रकार से राहत नहीं मिली थी। उनका जो पारिवारिक है आग्रह करने पर, और मैं उनका धन्यवाद भी करता हूँ और माँ भगवती से प्रार्थना भी करता हूँ कि उनकी आयु को हमेशा लंबी रखे, उनके परिवार में सदा खुशियाँ बने रहे। वो मुझे उस स्थान पर लेके गए, बिलीव नहीं था, विश्वास नहीं था, परंतु उस स्थान पर जाकर जो मैंने नज़ारा दोस्तों देखा है वो बड़ा ही अद्भुत था। उस महान शख्सियत ने जैसे ही मुझे, जहां मुझे दर्द था उसी अंग को हाथ लगाकर वो चीज एग्जैक्ट मुझे बताई है जो मैंने पांच हजार रुपये खर्च करके एमआरआई पांच सौ रुपये डॉक्टर की ओपीडी देकर प्राप्त की थी। वो केवल उसने मात्र अंग को छूने से ही उस पूरी जानकारी को मुझे दे दिया, एग्जैक्ट वही पॉइंट जो कि रिपोर्ट में थे। ये बड़ा ही अद्भुत था, एक विश्वास समझ में नहीं आ रहा था कि ये स्थिति कैसे संभव हो सकती है, वही एग्जैक्ट पॉइंट जो रिपोर्ट में है। और मैंने ये चीज़ खाली मेरी मेरी रिपोर्ट से नहीं, कई लोगों का ऐसा देखा है जो मेरे साथ मेरे बाद में आए, वहां पर बैठे हुए थे, भीड़ काफी थी, तो एग्जैक्ट वही स्थिति वो बताता था जो उनकी रिपोर्ट में है। तो मुझे विश्वास हो चुका था कि वाकई में यहाँ पर कुछ ना कुछ कोई दैविक शक्ति का प्रभाव है, माँ भगवती की विशेष कृपा है। क्योंकि वहां पर मुझे सबसे इंटरेस्टिंग क्या चीज़ लगी कि वहां पर लालच नहीं है, कोई पैसे की किसी भी प्रकार से डिमांड वो शख्स नहीं करता है, केवल मात्र जो आपकी श्रद्धा हो वो आप वहां पर अर्पण कर सकते हैं। और दोस्तों, केवल उसने पांच से दस मिनट में ही मुझे उस दर्द से निजात दिला दी। मैं हैरान था कि मात्र पांच से दस मिनट के अंदर अंदर ही उस महान हस्ती, उस महापुरुष जिनके बारे में अभी मैं पूरा आपको एड्रेस भी बताऊंगा, फोन नंबर भी बताऊंगा और जाने का रास्ता भी मैं आपको शेयर करूंगा। तो ये बड़ा अद्भुत था मेरे लिए। मैं जाते समय दर्द से बड़ा परेशान था, गाड़ी चलाकर गया, परंतु आते समय मैं बिल्कुल ही फिट था, किसी भी प्रकार की कोई दर्द कोई पीड़ा नहीं थी। दोस्तों, जब हम हजारों प्रकार के प्रकार के प्रयास करते हैं और जब हमें कोई हल नहीं मिलता है तो विश्वास नहीं हो पाता है। वही कंडीशन मेरी थी, मुझे लगता था कि शायद कहीं दोबारा ना हो जाए दर्द। तो ये कैसे होता, क्योंकि यहाँ पर माँ भगवती की विशेष असीम कृपा थी, एक विशेष चमत्कार था उस स्थान का कि मुझे किसी भी प्रकार का कोई दर्द नहीं हुआ। मेरी निजी जानकारी में बहुत से ऐसे लोग थे किसी को गोडे की प्रॉब्लम थी, ऑपरेशन की स्थिति बनी हुई थी, दर्द से परेशान थे, कोई आराम कोई राहत नहीं मिल पा रही थी, कई कई दिन सोए हुए हो गए थे उनको। तो मैंने उस स्थान के बारे में उनको बताया, वो गए तो वो भी बड़ा अद्भुत था कि उनको पहले दिन ही आराम मिला। जो टांग उनसे अपने, अ, मोड़ी नहीं जा रही थी, सीधी नहीं की जा रही थी, वो बिल्कुल ठीक हो गए और चलने फिरने भी लग गए। तो दोस्तों अब भी विश्वास करना बाकी था। तो मैंने बहुत से लोग ऐसे जो मेरे पास आते थे, अपनी जो आप बीती उनको शेयर की। और क्योंकि आजकल हमारे जो खान पान या फिर हमारा जो जैसे सेटिंग ज़्यादा है, क्योंकि ये ज्योतिष का ऐसा कार्य है कि दोस्तों इसमें हम कई बार सुबह सात बजे बैठते हैं तो रात के नौ नौ दस दस बजे बैठ जाते हैं। तो कारण इसका यही रहा कि समय पर कई बार खाना नहीं खा पाते हैं, ज़्यादा सीटिंग होने की वजह से जो है, आ, मन का सिर के जो नसें हैं वो उनमें ब्लॉकेज हो चुकी थी और दर्द जो है ये धीरे धीरे पहले कम हुआ, फिर ज़्यादा बढ़ गया और फिर एक दिन ऐसी स्थिति आई कि बहुत ज़्यादा हो गया। अब दोस्तों उस स्थान पर जाकर मैं आपसे शब्दों में गिनती नहीं करवा सकता उन शख्सों की कि मैंने मतलब बहुत लोगों को जानकारी शेयर की और मैंने फिर बाद में उनसे पूछा भी है कि वहां पर आप उस स्थान पर गए थे, अब आपको कैसा लग रहा है? तो उनका कहना यही था कि आपने उस स्थान के बारे में पहले क्यों नहीं बताया। तो दोस्तों यदि आपके परिवार में कोई भी इन रोगों से, सर्वाइकल, थायराइड या घुटनों का पेन या ग्रीस खत्म हो रही, किसी भी प्रकार की शारीरिक पीड़ा से, दर्द से परेशान है, तो ये जानकारी आपके लिए भी बहुत जरूरी है, आपके अपनों के लिए भी जरूरी है और आपके शत्रु के लिए भी जरूरी है। क्योंकि दोस्तों दर्द का पता नहीं होता किसको मिल जाए। और मेरा मानना यह है जीवन में कि हमें शत्रु की भी मदद करनी चाहिए, क्योंकि वो विचारों का खेल है ना, हम उसके विचारों से सहमत नहीं, वो हमारे विचारों से सहमत नहीं है। परंतु एक अद्भुत विशे-, विशेष क्या है इसमें कि वो भी परमात्मा की देन है, हम भी परमात्मा की देन है। तो इसलिए ये जानकारी सबको शेयर करनी चाहिए। यदि कोई आपके परिवार में कोई यंग एज में या बुजुर्ग एज में, क्योंकि मैं तो ये तकरीबन प्रशिक्षण काफ़ी लोगों पे देख चुका हूँ कि एज मायने नहीं रखती है, दर्द मायने रखता है, और हर एक इंसान का वहाँ पर दर्द से उसे राहत मिली है। ना कोई ज़्यादा पैसे का वो है कि आपको वहाँ पर पैसे जो फीस है वो विशेषकर फीस, कोई टेस्टिंग वगैरह है, कुछ भी दोस्तों ऐसा नहीं है, केवल आपको छूने मात्र से ही वो आपकी समस्या को बताते हैं और आपको दर्द से राहत दिलाते हैं। मैं ईश्वर से धन्यवाद करता हूं दोनों सदस्य का जो मुझे लेकर गए उनका भी, और जो उस स्थान पर बैठे हुए हैं मक्कड़ राणा जी। मैं माँ भगवती से हार्दिक अभिनंदन प्रार्थना करता हूं कि ऐसे महापुरुष की आयु में और थोड़े वर्षों की बढ़ोतरी करें। यदि कम आयु के वर्ष हो तो हमारे जीवन से भी कुछ आयु के वर्ष उनको दे, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की मदद कर पाएँ। क्योंकि दोस्तों दर्द एक बहुत बड़ी समस्या होती है। तो दोस्तों आइए चलते हैं अब इस जानकारी की तरफ कि उस स्थान का है। यदि दोस्तों आप कहीं पर भी किसी भी जगह पर हैं तो ये जानकारी जो है आपको एड्रेस की, करनाल के पास घरोंडा है। अगर आप दिल्ली से आते हैं तब भी रास्ते में पड़ता है, और करनाल से जाते हैं दिल्ली की तरफ तब भी रास्ते में पड़-, पड़ता है। घरोंडा से रायपुरा रोड, घरोंडा से जैसे ही आधा किलोमीटर आप उस रोड पर चलेंगे एक कॉलोनी आएगी, तो वहां पर यह स्थान है, मक्कड़ राणा जी के नाम से ये मशहूर हैं। तो आप जाइएगा इस एड्रेस पर और अपनी समस्या को सोल्व करवाइएगा। आपके जो है जैसे ही आप उस एरिया में एंट्री करते हैं तो आपके राइट हाथ में जो है एक केमिस्ट की शॉप है और लेफ्ट हाथ में एक गली जा रही है, उसी गली के अंदर एक स्थान है, सामने एक झोपड़ी है, ये वहाँ का एड्रेस है। और फ़ोन नंबर दोस्तों मैं इसमें आपका उनको शेयर कर दूंगा, पर मेरी हाथ जोड़ के विनती है कि आप उनसे जब भी जाएं फ़ोन करके ही जाएं, क्योंकि कई बार ऐसा भी हुआ है कि वो कहीं और गए हुए मिले हैं। एक बार तो मेरे भी साथ हुआ कि मैं किसी और को लेकर गया था। तो दोस्तों यदि आप दूर दराज से आते हैं, निकट से हैं तो कोई ऐसी समस्या नहीं है, पर यदि दूर दराज से हैं तो कृपा करके आप उस स्थान पर उनके फ़ोन पर संपर्क करके ही उस स्थान पर जाइएगा। आपसे किसी भी प्रकार के नेसेसरी फीस नहीं ली जाएगी। वैसे फीस का तो वहाँ कोई महत्व ही नहीं है, क्योंकि उस शख्स के अंदर मुझे ये चीज़ बड़ी ही अद्भुत लगी, बड़ी अच्छी लगी है कि वो पैसे को नहीं देखते हैं, केवल लोगों की सेवा से मतलब रखते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी आप लोगों को कैसी लगी, आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और मेरा तो जो है तकरीबन मन संतुष्ट है उस स्थान से, बाकी सबकी अब अपनी किस्मत है। मैंने जितने लोगों को वहाँ पर भेजा है, मैं खुद भी दर्द से पीड़ित था और जो और लोग भी गए हैं वो सभी ठीक हुए हैं। उम्मीद करता हूं कि आपकी जानकारी में जो भी इस प्रकार की परेशानियों से परेशान होगा, सर्वाइकल, थायराइड या कमर पेन या नसों की ब्लॉकेज से या पैर के दर्द से या घुटनों के दर्द से, उसे राहत जरूर मिलेगी। तो इस स्थान पर लोग दोस्तों आप जरूर जाइएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और फिर से आप लोगों के बीच में उपस्थित हो चुके हैं तो अब आपके समक्ष जल्द से जल्द अच्छी अच्छी जानकारी लेके आते रहेंगे। आज के लिए दोस्तों इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नए और माध्यम से। दोस्तों तब तक के लिए जय गौ माता की, जय भारत माता की। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की मदद कीजिएगा इस वीडियो को शेयर करके। और वैसे भी यदि आपके निकट में कोई परेशान है तो आप उसकी हेल्प के लिए कदम जरूर बढ़ाइएगा। बेजुबानों की रक्षा कीजिएगा, बेजुबानों की मदद कीजिएगा, क्योंकि वो हमारा सहारा है और हम उनका सहारा। प्रकृति में हम दोनों का बड़ा अटूट संबंध है।
तो इस संबंध को ऐसे ही बरकरार रखना। और यदि आपको किसी भी प्रकार की कोई जानकारी चाहिए तो आप हमें अपनी डेट ऑफ बर्थ व्हाट्सअप कीजिएगा, टाइम व्हाट्सअप कीजिएगा, समय जैसे मिलेगा हम आपसे कांटेक्ट ज़रूर करेंगे। यदि आप किसी भी प्रकार की परेशानी से ज़्यादा परेशान हैं तो माँ भगवती कृपा से आप परेशान मत होइएगा, हम आपकी सेवा में उपस्थित हैं। तो जैसा माँ भगवती आदेश करेगी वैसे हम जानकारी आपको शेयर करेंगे। जय गौ माता की, जय भारत माता की।